मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल बिहार विधानसभा के अंदर ऐसा ऐलान कर दिया जिसके बाद पूरे देश में बिहार की और बिहार के सरकार की चर्चा होने लगी। बड़े बड़े राजनीतिक सुरमा सोचने लगे कि तेजस्वी Yadav और नीतीश कुमार यह कर क्या रहे हैं। अब कल नीतीश कुमार ने किया क्या, तो विधानसभा में नीतीश कुमार ने जाकर ऐलान कर दिया कि जातिगत जनगणना के बाद जो सर्वे हुआ है, उसके बाद जो डेटा आया है, उसमें चौरानवे लाख गरीब परिवारों के बारे में पता चला है, जो Bhumihar भी हैं, राजपूत भी हैं, एससी एसटी भी हैं, Yadav भी हैं, और उन तमाम परिवारों को 2 लाख रुपया सरकार देगी। अब 2 लाख रुपया अपने आप में इतना बड़ा नंबर है कि पूरे देश के बड़े-बड़े सुरमा इस बात की चर्चा करने लगे कि यह तेजस्वी Yadav और नीतीश कुमार कर क्या रहे हैं। अब आगे आपको हम सब कुछ बताएंगे कि कल विधानसभा के अंदर बिहार सरकार ने ऐलान किया कि दो-दो लाख रुपया उन तमाम लोगों को मिलेगा, चाहे वो किसी जाति का हो, जो गरीब है, जो बिलो पॉवर्टी लाइन मतलब कि बीपीएल में है, उन तमाम लोगों को दो-दो लाख रुपया क्यों दिया जाएगा। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो रैपिडो कैप्टन ऐप के द्वारा प्रायोजित है। अगर आप पटना में रहते हैं और आपके पास एक बाइक है तो आप महीने का तीस हजार रुपया तक कमा सकते हैं। अब कैसे, तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा, रैपिडो कैप्टन नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड करना होगा, जो जानकारी मांगी जाए वो देनी होगी और अपनी बाइक को लिंक करना होगा और फिर राइड शेयर करके आप तीस हजार रुपया प्रति महीना तक कमा सकते हैं। अब आपकी कमाई इतनी ज्यादा कैसे होगी, तो जो रैपिडो है वो एक सब्सक्रिप्शन मॉडल लेकर आया है जिसके तहत कंपनी आपसे कोई कमीशन नहीं लेगी, मतलब कि कमाई का पूरा का पूरा हिस्सा आपकी जेब में। अब वापस आते हैं हम अपने खबर पर। बेहद महत्वपूर्ण, बेहद चर्चा वाली खबर कि बिहार विधानसभा में मुख्यमंत्री खड़े होकर कहते हैं कि दो-दो लाख रुपया हम गरीब परिवारों को देंगे। आप जरा इस बात को समझिए कि किसी भी राज्य सरकार का यह कह देना कि हम तमाम जो गरीब हैं जातिगत सर्वे के बाद जो डेटा आया है उसके हिसाब से उनको हम दो-दो लाख रुपया देंगे, यह इतनी आसानी से बड़े-बड़े सुरमा पचा नहीं पाएंगे, क्योंकि यह एक ऐसा कदम है जो पूरे के पूरे राजनीति को बदल कर रख देगी। आज के लिए नहीं, कल के लिए नहीं, बल्कि आगे आने वाले कई दशक तक के लिए।
अब कल बिहार सरकार विधानसभा में, बिहार विधानसभा के जरिए ऐलान करती है, कहती है वहां पर विधानसभा में सदन के अंदर की 2 लाख रुपया जो गरीब परिवार बिहार में है उनको बिहार की सरकार देगी। अब 2 लाख रुपया कैसे देगी? तो 1 लाख रुपया कहा जा रहा है कि उस आदमी को जमीन खरीदने के लिए दिया जाएगा जो गरीब परिवार है, कि वो 1 लाख रुपया तक का जमीन खरीद ले। अब इसके बाद का जो रुपया होगा वो रुपया दिया जाएगा उसका आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए, मकान बनाने के लिए। और एक और बात कही जा रही है कि जिसके पास मकान नहीं है उन लोगों को सरकार 40,000 रुपया ज्यादा देगी आवास योजना के तहत। अब यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि बिहार की सरकार जो 94 लाख गरीब परिवार हैं उन गरीब परिवारों को 2-2 लाख रुपया देगी। अब आप इस बात को समझिए कि सबसे ज्यादा गरीब सामान्य जातियों में, अगड़ी जातियों में कौन है, तो Bhumihar है, 27% से थोड़ा ज्यादा। अब Bhumihar जो 27% है उनको 2-2 लाख रुपया नीतीश कुमार की सरकार देगी। जो राजपूत 25% के आसपास गरीब है उनको 2-2 लाख रुपया देगी। ब्राह्मण भी 25% के आसपास गरीब है उनको 2-2 लाख रुपया देगी। यादवों के साथ भी ऐसा ही है, कुशवाहा, कुर्मी, पासवान, तमाम जो जातियां हैं वो तमाम जातियों को वैसे ही सरकार 2-2 लाख रुपया देगी। और यह अपने आप में इतना बड़ा ऐलान है कि शायद हम और आप इसका असर क्या होगा, कितना व्यापक इसका असर पड़ेगा, इसकी कल्पना नहीं कर सकते। अब आप एक बार सोचिए कि 2 लाख रुपया आपके परिवार को अगर मिलेगा तो आगे आने वाले राजनीतिक लिहाज से अगर बात करें तो वह समय आपके मन में कहीं ना कहीं सरकार के प्रति, इन पार्टियों के प्रति एक आप कहिए कि जगह बनाएगा। और नीतीश कुमार जो ऐलान करते हैं इसके बाद सबसे ज्यादा चर्चा इसी बात की होती है कि नीतीश कुमार ने नहले पर दहला दिया और अपना मास्टरस्ट्रोक चल दिया। फिलहाल 2 लाख रुपया, अब चाहे वो किसी भी जात का गरीब हो, वो ब्राह्मण हो, राजपूत हो, Bhumihar हो, पासवान हो, Yadav हो, उसको मिलेगा, बिहार की सरकार देगी। और 2 लाख रुपया अपने आप में इतना ज्यादा है कि कुछ भी हो सकता है। अब आगे देखते रहिए कि और क्या कुछ खबर और क्या कुछ अपडेट निकलकर सामने आता है। जो भी जानकारी और आएगी सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। आप वीडियो को शेयर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।